बिहार में जातीय जनगन्ना की रिपोर्ट आने के बाद राजनितिक दलों में नेताओं का बैयान आना सुरू हो गया है इसके साथ ही उन्होंने कहा कि जातिय जन्गन्ना सिफ राजनीतिक हत्यार बन कर रह गया इससे ना तो राज को भला होगा और ना है इस राज में रहने वाले लोगों का उन्होंने और क्या कुछ कहा सुनिये उन्ही के जुवानी बिहार में जातिय जन्गना का रीपोर्ट अब आ चुका है और जैसे ही रीपोर्ट जातिय जन्गना का आया बिहार में राशलका के दरा प्रस्तूत किया गया, तो तमाम चाहे उराइसी गलियारा हो, आम जनता हो या जो समासे भी हैं उनके वीच ये स्चर्षा बन चुकी है कि जातिय जन्गना का रिपोर्ट आया है और आखिर इस रिपोर्ट में है क्या तो में साथ सीधे जुड़े हुए हैं विक्रम के पुर्विधायक राम जन्गन सर्माजी और पाली गंज के भावी प्रत्यासी वाजपा तो आएए हम इन ही चंद सवालों को लेकर आज इन से हम मिलते हैं इनका क्या कहना है जातिय जन्गना का रिपोर्ट आ चुका है आखिर जातिय जन्गना जो है इसकी आफशकता ही क्यों पड़ी बिहार में जातिय जन्गनना के रिपोर्ट बिहार मंत्री परिशत से पास करना बरतमान सरकार राजनीती के तहत इसका प्रियोग करना चाहती है 2024 में आम चुनाव है चुनाव के पहले इतनी जल्दी बाजी में जातिय जन्गनना का प्रकासन किया गया या चुनाव की राजनीती के सिवा और कुछ नहीं है इसमें असलियत बिहार बासियों के सामने नहीं आया है कि हरवड़ी में लिया गया निर्णय है जन्गनना जो कराया गया मैं स्वेम आपको बताना चाहूँगा कि मेरे पास अभी तक एक भी पदाधिकारी यहां करके पुछने का काम नहीं किया था कि आप के परिवार में कितने सदस्य है जब हम ही जैसे लोग उससे बंचित रह गये होंगे तो बाकिया हुआ हमाम का क्या हाल होगा एलली सरकार का राईनेतिक फैसला है इसका प्रियोग करना चाहती है आगामी आम चुड़ाओं में बिहार की सरकार नितिश कुमार की सरकार तेजस्वी यादों की सरकार लेकिन इसका ब्यापक लाभूने मिलने वाला नहीं है आपको मैं बता दूँ कि अभी तक बिहार में जो सरकारे रही हैं उसमें अधिक संक्या में पिछडे औरती पिछडे जाती के मुखमंतरी रहे है वियार में इन लोगों ने अपने सासनकाल में गरीबों का क्या उत्थान किया गरीब निरंतर गरीब बनते रह गये लेकिन अब इस प्रकार की जनगनना का हववा ख़़ा करके और राजनेतिक स्वार्थ के पूरती के लिए इन्होंने इस प्रकार की करवाई किया है जनता समझ रही है कि हमें कौन रक्षा करेगा हमको कौन आर्थिक किस्ति मजबूत करेगा हमको गरीबी रेखास उपर कौन उठाने वाली सरकार है और कौन पार्टी है उसके परती जनता पूरे मन बना करके बैठी है कि आने वाला दीन में हमती पिछड़ा प्रधान मंतरी नरंदर मोधी के हाथ में फिर 2024 कि सासन सोपेगा इसे दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकता है तो क्या लगता है कि अभी जातिय जन्गना का जो रिपोर्ट आया है इस रिपोर्ट से क्या फाइदा होने वाला है इस राज को इस राज की जन्ता को सबसे पहले तो और्थिक दिस्टीं से जितने लोग पिछडे हुए हैं सरकार को उनको बारीकी से चाहे अगर जाती कि हो या पिछडी जाती कि हो आर्थिक दिसा जिसकी खराब है उसको जाती के लिए जरीक बiblis संख्यकों को त्रेंटिंग देना है जो आज के जनगनरा में जिनके संख्या कम बताई गई है यह बताने से कहा होगा आज बहुत से नेता लोग बोले हैं कि सरकार के पैसला से मत्ला हम लोग का क्या मनेलाब होने वाला है सरकार उसकी जाज करा है कि मतलब किसकी आर्थी किस्तिती मतलब कितनी है दोजारेगारा के बाद मतलब कितने लोग दरीबी रेखा से उपर उठे हैं कितने लोग सेक्षिनी योगतार मत प्राप्त करने में आगे बढ़े हैं वैसे लोगों को सरकार की चाहिए कि वैसे लोगो को खोज करके उनका गणना करा करके और उनकी आर्थिक उनत्ति के लिए उनको आगे बढ़ाने के लिए उनकी दसा को सुधारने के लिए उनकी सेक्षिनी कोक्ता को बढ़ाने के लिए अगर इस सरकार प्रयास करती तो उसका व्यापक स्वागत होता है धरती पर यह तो सरकार मैं आपको बताना चाहूंगा कि हमारे बगल में बैठे हुए हैं बुद्धन पास्वान जी है इनका गवर्दतियाना है हम जीवन काल में 45 परसों से मेरा इनके साथ संबंध है मधूर संबंध है पारवारी क्रिष्टा है लेकिन यह वेक्ति आज तक अपने जीवन काल में कभी दोती और पैजामा नहीं पही रहा है लुंगी पर पूरे बिक्रम विधान समा का भर्मनी करते हैं अगर सरकार गरीबों के प्रती सची सरदा अगर रहती ते तो अनुसुची जाती का वेक्ति है इसका उत्थान हो जाना चाहिए था घर चल करके देखें इनका आज भी धर मत चू रहा है जो पड़ी है कहां चला गया मत सरकार के दुर्देश्टी सरकार को गरीबों के प्रती पुफादा लिए है हम तो समाज में रहते हैं सब तब के को लोगों को देख रहा हों आज तमाम जग्रों में सेक्ष्णी सनस्ताव में जा करके देखें अनुषय जाती के बच्चों के विकास के लिए इस्कूल का निर्मान हुआ है स्कूल का निर्मान अनुवतोपुर में है पर्थामर्ग से ले करके और असना तक पड़ाई हां होती है लेकिन कहां इस इलाके में गरीबों के बच्चों के सेक्षनी विकास हुआ नहीं हुआ यह केवल मत वहां बैद करके धरातल परहा करके देख करके और काम करने की याक्रोष पैदा होता है तो सरकार इस प्रकार के हदगंडा अपनाती है कभी जनगंडा कभी समाज को बाट दो समाज बटने वाला नहीं है हिंदुस्तान की जनता एक है और सनातन धर्म के प्रति सब लोग जागरुक है और जो अगर इस सब लोग मन बना लेगा हिंदु और मुस्लिम अलग अलग दिखाया गया है जाती है जनगंडा में तो सारा हिंदु अगर एक हो गया तो 87 प्रति सब देश में हिंदु है इसका माकुल जबाब देगा इसलिए सरकार को चाहिए कि उनसे बिनम्र निवेदन है कि अभी मामला सुप्रिम कोर्ट में परसो सुरवाई होगी उसकी प्रतिक्षा कर लेनी चाहिए थी और बारीकी से आर्थिक रूप से जो गरीब हैं उनके उत्थान के लिए जोजना ब करीब हो उसकी उनकी होनी चाहिए उसका विकास होना चाहिए उसका घर में आर्थिक से लेकर के सैच्षिंग से लेकर के और समाजिक सब प्रकार के विकास के लिए सरकार को कटिबद्द होना चाहिए यह केवाल बता देना हम तुम पहले इसा जानते हैं कि अनुस्टी जात तो बाल काटने का काम करते हैं उनके आर्थिक सब्रिदी कहा हुआ सरकार में अगर सरकार की नियत साफ रहती तो आज उनकी दसा सुधर सकती थी लेकिन या केवल मत्तराइने तिक पैतरीवाजी है जैसे अंग्रेज करता था फूट डालो राज करो उसी प्रकार से बरतमान की सरकार समाज में फूट डालो और शासन करो की नीती पर काम कर नहीं है जिसे जनता सही समय परमाकूल जबाब देगी बिहार में नितीश कुमादी की सरकार है कभी भारती जनता पाटी के साथ रहकर की इन्होंने सरकार चलाई यह समय रास्ति जनता दल के साथ होकर के सरकार चला रहे हैं लेकिन मैं आप से जानना चाहता हूँ या मैं बताना चाहूँगा कि जितने लोग बिहार में गरीब हैं उनके उनकी आक्राइ इस सरकार के पास है क्या नहीं है है कि या मतलब अर्थी पिछले के और नेता हो जाएए या अनुष्चिजाती के नेता हो जा जाए सब लोगग को आरचन मिला है लेकिन कहा मतल निति इसकुमार जी जो आज आक्राइब्स किये हैं उनके अनुसार अनुष्चिजाती का हाथ में देना मतलशत्ता को बहुत दिन तक इन्होंने सक्ता चलाने का काम किया है अनुश्य जाती कि जिसकी संख्या है भरती बिहार में उनको सक्ता चलाने के लिए के उनहीं दे रहे हैं सत्ता के वहुची कुर्शी प्रमेर रहूं और केवल जनता को जनगनना करा करके जाती है जनगनना करा करके और लोगों में भ्रांतिया पैदा करना इसे बिहार को भला होने वाला नहीं है बिहार अत्यंत पिछडा हुआ देश राज्य है हम लोग यहां गरीबी देखा से नीचे 80% लोग जीवन वशर करते है हम नितीज कुमार जी से ही निवेदन करेंगे कि आप बिहार के मुखिया है जो 80% गरीब यहां लोग है उनकी दसा को सुधारने के लिए आप प्रयास करें तब बिहार का विकास हो सकता है आज आप जाकर के देखें ना आईजी एमस में कल लगता था कि तीन चार हज़ार की भीड़ थी रोगियों का पीमसेट में जाकर के देखें पेपर में तस्वीर दिये हुए क्या उन सब लोगों को हिलाज हो गया था का कल नहीं हुआ था बहुत लोगों को पुर्जा ले करके और चलते बनने पड़ा वहां से सरकार रोज घोसना करती है कि मुफ्त के एक सो दवाईया है रखे हुए लेकिन एक भी दवाई नहीं है आईजी एमस में पीमसेट में और इनमसेट में सरकार की घोसना तो केवल लोगों को ठगने के लिए है अपने राजनेति रोटी सेकने के लिए है इसे जाती है जनगनना से भिहार को कोई भला होने वाला नहीं है इसको राजनेति घतियार के रूप में अगर प्रयोग करना चाहेंगे तो जनता इसको माकूल जबाब दे क आने वाला समय बता है और जब समाज एक जूट है तो उनका कहना है कि 2024 जब लोक्स वाचुना वाएगा तो निश्यत रूप से जनता इसका जवाब देने के लिए तयार है अजय कुमार बिहार नियुज पटना